अखिल विश्व गायत्री परिवार द्वारा बच्चों के और कोविड प्रभावित लोगों की जीवनी शक्ति बढ़ाने के लिए बुखार, सर्दी, कफ, खांसी, अस्थमा के रोगियों के लिए और ऑक्सीजन लेवल की कमी को दूर करने के लिए वन औषधि शतक में युग ऋषि ने जो योग बताए हैं बड़े अद्भुत और दिव्य हैं। ये सब ताज़ी वनस्पतियाँ हमारे श्री राम स्मृति उपवन में और हर्बल गार्डन में कहीं पर भी सहजता से उपलब्ध है। ये श्यामा तुलसी है। श्यामा तुलसी के पूरे पंचांग को फूल पत्ती बीज को लिया है हमने। इसके बाद ये अड़ूसा है जो डेढ़ सौ प्रकार के एलर्जी, कफ, खांसी और टीबी तक को ख़त्म करता है। ये नींबू के पत्ते हैं। ये क्षारी तत्वों को बढ़ा करके शरीर के अंदर के विजाती तत्वों को पसीना बना के बाहर निकाल देता है। ये सुरभि तरु जिसको मीठा नीम कहते, कड़ी पत्ता कहते हैं, ये पित्त शामक होता है और इसके पत्तों से रक्त की शुद्धि होती है, प्लाज्मा बढ़ता है। ये बेलपत्र है, गर्मी के दिन है, अतिसार कफ सूख जाता है फेफड़ों में, ये उसे बाहर निकालता है, लू लपट से बचाता है। और इसके साथ में पीपल चौबीस घंटे ऑक्सीजन छोड़ता है। पीपल के ताज़े पत्ते यदि आप देखें तो हृदय आकार के, फेफड़ों के आकार के, ये गिलोय इतनी मोटी यदि आप लेते हैं तो ये काम की होती है, क्योंकि इतनी मोटी गिलोय के अंदर कैल्शियम पर्याप्त मात्रा में बनता है। कफ शामक हरिद्रा इसके अंदर लेते हैं जो जीवनी शक्ति बढ़ाएगा। इसके अंदर ये हमारा जैविक गुड़ है, इस गुड़ को इसके अंदर लिया है। दालचीनी शरीर के अंदर रक्त को पतला रखे, कोलेस्ट्रॉल को ठीक रखे और जीवनी शक्ति को बढ़ाएं। तुलसी का पंचांग जड़ें, फूल, पत्ती और डंठल को सुखा करके इसी के साथ में हम लोगों ने इसके अंदर तालिस पत्र लिया है। जो तालिस पत्र होता है ये समस्त प्रकार का ज्वरनाशक होता है। ये सोंठ जो क्रोनिक डिसीज होती है, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और दर्द को भी ठीक करता है। इसके अंदर काली मिर्च लिया है। ये काली मिर्च शरीर के अंदर वात, पित्त, कफ, त्रिदोष को शमन करने की इन औषधियों में ताकत है। इसी को अब हम क्या करेंगे, कूट करके क्वाथ करेंगे गौमूत्र के अंदर। ये कामधेनु गौ माता का गौमूत्र है। ये गौमूत्र हमने लिया है तीस लीटर और सौ सौ ग्राम की मात्रा में सादे चूर्ण लिए हैं, आधा किलो की मात्रा में पत्तियां लिया है। अब इसको हम गौमूत्र का अमोनिया निकाल करके, झाग निकाल करके ऐसा एकदम नीर कंचन साफ गोमातिर बन जाएगा। इसको उबालने पर अमोनिया निकल जाता है। अब इस गोमातिर के अंदर इसको उबालेंगे, दो दिन रखेंगे, फिर नीचे जमने पर इसको छानेंगे और फिर इसके अंदर गुड़ में उबाल करके फिर रखेंगे और जो ऊपर का पानी नितरेगा वह हमारा बन जाएगा वन औषधि अर्क, प्राण संजीवनी अर्क। यह हम दो दिन के अंदर सबको उपलब्ध कराएंगे। हमारे जितने भी नगर sendhwa और आसपास के जो परिजन प्रभावित हैं उन तक माँ भगवती योग निसर्ग उपचार गौमाता सुरभि की तपोभूमि से यह अनुसंधान नियमित और सतत चल रहे हैं। इनके परिणाम भी अच्छे आए। जन जन की उपलब्धता के लिए ये प्रयोग किया जा रहा है। आप सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और हर विधि सकारात्मक सोचें। ओम शांति शांति।
हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। गायत्री धाम की समस्त गतिविधियों के बारे में आपको अपडेट मिलती रहे।